नमस्कार आदाब मैं हूँ प्रविन और आप देख रहे हैं नियूस क्लिक का डेली राउंड अप शो आई नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्कियों पर नंदी ग्राम में मद्दान कल क्या है जनता की राय एयरपोर्ट के नीजी गरड के खिलाफ एयरपोर्ट अथार्टी आफ इंडिया के कर्मचारी आज हर्ताल पर कर्णर न्यूस वेबसाइट प्रती ध्वनी ने आर्टी नियमों को हाई कोट में चुनावती दी बेंजामिन डैमरी बने रास्ट्री पुरस का जीतने वाले पहले गे भारती अभी ने था करोन अबडेट देश में साड़े तीन सौ से जादा मरीजों की मौत एक्टिव केस साड़े पांच लाग के पार हुए पशिम बंगाल चुनाओ का दूसरा चड़ कल यानि एक अप्रेल को है जिसमें सबसे एहम सीट माना जाने वाला नंदी ग्राम कल मद्दान करेगा इस सीट से इस बार टीमसी की तरफ से मुख्य मंत्री ममता बेनाजी उतर रही है क्या है मद्दान से पहले जनता की राय या जानने के लिए देखिए वरिष्ट पत्रकार भाशा सिंग की या ग्राउन रेपोर्ट नमस्कार मैं भाशा और इस समय न्यूस क्लिक की तरफ से हम खड़े हैं नंदी ग्राम में वही नंदी ग्राम जिसने बंगाल की राजनितिक तस्वीर को बदला था और ऐसा लग रहा है कि इस समय फिर दूसरे ढंका कमपन इस नंदी ग्राम में महसूस हो रहा है पूरा का पूरा महौल बहुत पॉलराइजड है यहां से ममता खड़ी हैं खुद उन्होंने अपना पैर रखा है ताकि जिस तरह से भाशपा ने सेंध लगाई है उनके आधार में उनके नेताओं को लिया है उसे वह रोक पाएं यहां से शुवेंदू अधिकारी खड़े हैं उनके सामने भाशपा की तरफ से वह उनके ही आदमी थे ऐसा लगता है यहां देखकर कि पुरानी त्रिड़मूल और नई त्रिड़मूल के बीच लड़ाई है कि वह उच्चत जीतेगा जीतेगा कि जब तक शुवेंदू थे अब तक ट्यम से अच्छी थी नहीं यहीं वह बात नहीं अगर्वीफ ठीक है ना अभी देदा भीज़एपी नहीं आया था यार बंगल में कभी तो भीज़एपी चुनाव में जीता नहीं है सिंटरल में है भीज़एपी लेकिन तिरुमों के साथ हम लोग का उम्मिद था जो आसा था नकड़ी चाहिए अभी चुनाव प्रचार करने में मुश् है दूसरी कि अभी तो बहुत हिंदु-मुसल्मान अन्दी ग्राम में हो रहा है यारती भी हो रहा ही है है आपको कैसा लगता है नहीं नहीं हम्रा हिंदू मुसल्मान सौब एक वेदी दादा हम लोग का लिए क्या क्या घर में रैसन देता है दीदी जाओल देता है शाइकल देता है अब लोग बोल रहे हैं कि नंदी ग्राम में भी लोग उनको वोट नहीं देंगे अभी चार्सों रुप्या ग्यास आट्सों पचीज रुप्या हुआ है कि पेट्रल कितना है कि 92 डिजल कितना है कि 77 डूपीस है तो यह सब क्या कर रहे हैं जो है ना विजे पी जो पार्टी है जुम्ला पार्टी है एक नमबर बात दो कडर नक्री हम लोग आके लिए नक्री बोला था दो कडर धन्मंतिर जी एक लग का डेटा हमको देदी जी है लेका है में रोग को हमें भाल पार्टी है सब्मकूर जी ऑब बतार सोदी नौर उपड़ी में अविनल को ब curious में दो पीजलांतिको सब् Size की दॉब सुधिजित तो लिए इंडिस्ती सी चाहिए सब्सक्राइब करें तो बात छोड़ो नक्री बात छोड़ो वही भी नख खाना पिना के कुछ नहीं दिया नक्री तो दूर की बात है खाना पिना में इतना मेंगा ही बात दिया खाना पिना छोड़ो खाना पिना भी जीने कभी हग नहीं है कुछ दिन आएगा तो खाना पिना सब बंद हो जाएगा नौक्री दूर की बात है नंदी ग्राम एक बार फिर पश्चिम बंगाल की राजनीती का केंद्रक बन गया है सबकी निगाहें यहीं पर हैं यहाँ पर ममतब एनर्जी और भाश्पा के बीच सीधी और थीखी टक्कर है ममतब एनर्जी के पुराने सहियोगी शुवेंदी अग्यकारी ने भाश्पा का दामन ही नहीं थामा है उसके विस्तार और प्रचार में वह सबसे बड़े कारक के रूट में इस पूरे इलाके में नजर आ रहे हैं इससे निपटने के लिए ममतब एनर्जी ने फैसला किया कि वो यहीं कैम्प करेंगी और लगातार उनकी बैठकें रैलियां बहुत अच्छी हो रही है लेकिन एक बात जो बहुत तीखी है और साफ दिखाई दे रही है वह है हिंदू मुसल्मान के बीच धुरूबी करण जिसे कराने में भाशपा यहां बहुत हद तक कारगर हो पाई है राज़ानी राची समित पूरे जहारखन के नाबाड करमचारी मंगलवार को लंबित पेंशन सहीत अन्यमुद्दों को लेकर छेत्री कार्याले के बाहर धरने पर बैठे रहे हैं नाबाड के अधिकारी करमचारी और सेवा निर्वेत स्टाप सदस्य यूफ ओ इरन के बैनर तले करीब देड़ साल से अपनी मांगों को लेकर आंदोलन कर रहे हैं नाबाड करमचारीों की निमलखित मांगे हैं 20 साल की सेवा के बाद पूरी पेंशन, अंतिम वेतन या पिछले 10 महीनों की औसत परिरब दियां इन में से जो अधिक फायदे मंदो उसके आधार पर पेंशन की गढ़ना प्रतिकवेतन संशोधन के साथ पेंशन में संशोधन और आखरी बार पेंशन विकलब को फिर से खोलना और उन करमचारीों को एक और विकलब देना जिन्हों ने पेंशन का विकलब नहीं चुना था गौर्ड तलब है कि यह सभी सुविधाय रिजर्ब बैंक के कर्मचारियों को करीब 10 साल पहले से मिल रही हैं मगर नाबाट के कर्मचारी अभी तक इसके लिए आंदोलन कर रहे हैं Airport Authority of India के यूनियनों ने नीजी करड के खिलाफ अपने अभियान को तेज करने और नीजी खिलाडियों को हवाई अड्डों को सौपने के खिलाफ आंदोलन शुरू करने की योजना बनाई है सन्यू तमंच और ए ए आई के संगों के बैनर तले यूनियनों ने केंद्र से अधिक भार्तिक हवाई अड्डों के नीजी गर्ड की योजना को वापस लाने का आग्रह किया है यूनियन आज यानि बुद्धवार 31 माच को सभी AAI प्रतिष्ठानों के सामने इसके द्वारा नियंत्रित हवाई अड्डों और छेत्री मुख्यालों सहीद एक दिन के धरने पर है इसके बाद हर बुद्धवार को दोपहर के भोजन के दौरान भी प्रदर्शन किया जाएगा करनाटक हाई कोर्ट में डिजिटल मीडिया को नियंत्रित करने वाले नए IT नियमों को चुनाती दिये प्रतिधवनी ऐसा करने वाला चौथा पोर्टल बन गया है इससे पहले दक्विंट, दवायर और लाइव लौ ने इन नियमों को अदालत में चुनाती दिये केंद्र की मोदी सरकार द्वारा लाए गए इन IT नियमों में OTT प्लेटफॉर्म्स, डिजिटल मीडिया और सोशल मीडिया को नियंत्रित करने के प्रावधान लाए गए हैं जिनका देश में एक बड़ा वर्ग विरोध कर रहा है इन नियमों को अभी व्यक्ति की आजादी का हनन के तौर पर देखा जा रहा है सरशटवे रास्ट्री फिल्म पुरसकार की घोशना हाल ही में की गई जिसमें LGBTQ समुदाए में रास्ट्री पुरसकार पाने वाले पहले अभीनेता Benjamin Damry बन गए हैं असम के Benjamin को फिल्म जोन की पौरुवा में एक ट्रांस्जेंडर जाहन का किरदार निभाने के लिए स्पेशल मैंचन जूरी अवार्ड दिया गया है अवार्ड पाने के बाद LGBTQ समुदाए के एकसेप्टेंस के बारे में बिंजामिन ने कहा कि भारत के उत्तर पूर्वी राज्यों में LGBTQ समुदाए के देश की किसी भी हिस्से से ज़्यादा सही शुड़ता है उन्होंने ये भी कहा कि शायद उनको पुरसकार मिलने से समुदाए के साशक्ती करण को बल मिलेगा किंदी स्वास्त मंत्राले दोरा आज बुद्वार 31 माज को जारी आगडो के अनुसार देश में पिछले 24 गंटों में कुरोना के 53,480 नए मामले सामने आए हैं इसके अलावा कुरोना से आज करिब 3,5 महिने बाद साड़े 300 से जादा यानि 354 मरीजों की मौत हुई है साथ इसी बीच देश बर में कुरोना से पिड़ित 41,280 मरीजों को ठीक किया गया है और एक्टिव मामलों में 11,846 मामलों की बढ़ोतरी हुई है देश में कुल मामलों की संक्या बढ़कर 1,21,49,335 हो गई है जिन में से संक्रमण के कारण अब तक 1,62,468 मरीजों की मौत हो चुकी है देश में कुरोना से पिड़ित 94,1,1 फिसदी यानि 1,14,34,301 मरीजों को ठीक किया जा चुका है और एक्टिव मामलों की संक्या बढ़कर 4,54 फिसदी यानि 5,52,568 हो गई है स्वास मंत्राले की ताज़े जानकारी का अनुसार देश में अब तक कुरोना वैक्सीन की 6,30,353,353 डोस दी जा चुकी है जिन में से 19,40,999 वैक्सीन की डोस पिछले 24 गंटों में दी गई है आज के डेली रॉंडों में बस इतना ही निउस क्लिक के यूटिब चानल को सब्सक्राइब करें साथी देश और दुनिया के अन्य खबरों के लिए हमारे हिंदी और इंग्लिव सेबसाइट भी जरूर देखें फेस्बूक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पे हमें फॉलो करें निउस के देखने के लिए शुक्रिया